फास्ट रहेंगे ताकि पूरा का पूरा एक जो है क्वेश्चन कवर कर लें। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित नेताओं में से कौन से नेता गोरखपुर गोरखनाथ मंदिर और मठ के पुजारी भी हैं? ये आपको सभी को पता है, है ना, इसमें तो कहने की कोई बात ही नहीं है कि यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा भाई, आंसर आपका हो जाएगा आपका बी नंबर, ये आपके योगी आदित्यनाथ हैं, ठीक है। हाँ, इनसे जुड़े हुए कुछ पॉइंट आपको जरूर पढ़ना पड़ेगा। इनसे हुए जुड़े हुए पॉइंट क्या होगा कि वर्तमान में योगी जो आदित्यनाथ हैं तो इनको याद रखिए श्री अजय सिंह बिष्ट उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं। मतलब इनका अगर नाम पूछ ले तो आपको ये भी नाम पूरा आपको याद रख लेना है, श्री अजय सिंह बिष्ट, ठीक है। इनका जन्म हुआ था कब? 5 जून 1972 में आपके पंचुर पौड़ी गढ़वाल उत्तराखंड में हुआ था। श्री आदित्यनाथ जी गोरखनाथ मंदिर के पूर्व महंत और अवैधनाथ के उत्तराधिकारी भी रहे हैं। हिंदू वाहिनी राष्ट्रवादी समूह के संस्थापक भी रहे हैं, ठीक है ना। 2014 में गोरखपुर लोकसभा क्षेत्र से संसद चुने गए थे और 17 को भी प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भी जनता पार्टी की बड़ी जीत के बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। वो भी कौन से? तो आपके 21वें मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इनसे जुड़े हुए जो भी पॉइंट थे उनको आपको जरूरी था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, चलो इसको ऊपर कर दें। चलिए कह रहा आपसे उत्तर प्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री गोरखपुर मठ के अध्यक्ष भी हैं, अध्यक्ष भी थे? तो वही क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ, अब तो आपको डिस्क्राइब करना नहीं है, डायरेक्ट आंसर लगाना है। यहाँ पर योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किसे शेर ए बलिया के नाम से जाना जाता था? चलिए बताइएगा कि शेर ए बलिया के नाम से किसे जाना जाता था। यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था और आपके लोअर सेकंड में भी क्वेश्चन पूछा गया था। ये है आपके शेर ए बलिया, आपके चित्तू पांडे। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर, चित्तू पांडे को शेर ए बलिया के नाम से जाना जाता था। याद रखिएगा उन्होंने 1942 में बलिया में भारत छोड़ो आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। 19 अगस्त 1942 को एक राष्ट्रीय सरकार की घोषणा करके वे उनके अध्यक्ष बने, जो कि को जो कि कुछ दिन चलने के बाद कांग्रेस द्वारा दबा दी गई, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, प्रसिद्ध भारतीय तबलावादक का नाम बताएं जिनका जन्म उत्तर प्रदेश के वाराणसी में कबीर चौरा चौरा में हुआ, कबीर चौरा में हुआ तथा जो बनारस घराने से संबंधित है। यहाँ पर देखें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। वो प्रसिद्ध तबला वादक का नाम बताना है जिनका जन्म उत्तर प्रदेश के वाराणसी में कबीर चौरा में हुआ था, जो कि बनारस घराने से संबंधित है, इनका नाम क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका डी नंबर, यह है पंडित किशन महाराज। याद रखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा पंडित किशन महाराज, याद रखिएगा पंडित किशन महाराज, ठीक है ना। जन्म की बात करें तो जन्म आपका हुआ था 1923 ईस्वी में आपका हुआ था, है ना। और इनको देखो पद्मश्री भी मिल चुका है जो कि आपके 1973 में, और केंद्रीय संगीत नाटक पुरस्कार भी उन्नीस सौ चौरासी में दिया गया है, पद्म विभूषण भी दिया गया है 2002 में, है ना। और इनकी मृत्यु कब हो गई है? तो पंडित किशन महाराज की मृत्यु हो गई है 2008 में हो गई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि कवित्री महादेवी वर्मा का जन्म किस शहर में हुआ था?
देखो थोड़ा बहुत डिस्क्राइब इसलिए करते हैं क्योंकि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं उन्हीं से रिलेटेड ही क्वेश्चन आते हैं। जैसे पंडित का जन्म पूछ लिया था, उसके पूछ लिया मृत्यु कब हो गई, मतलब इसी प्रकार से क्वेश्चन घुमा घुमा के उन्हीं क्वेश्चनों से निकाल के रख दी जाती है डेट वगैरह, ठीक है ना। तो चलिए, कवित्री महादेवी वर्मा का जन्म किस शहर में हुआ, यहाँ पर आंसर क्या बन जाएगा? चलिए आपका आंसर यहाँ पर देख सकते हैं, काफी लोग दे रहे हैं डी नंबर आपके फर्रुखाबाद, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, आपका फर्रुखाबाद जिसका आंसर आया बिल्कुल राइट हो जाएगा। याद रखिएगा कि यहाँ पर देख सकते हैं कि कब हुआ था, तो आपके जन्म हुआ था 26 मार्च 1907 को हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है ना। और इनकी कुछ रचनाएं हैं जिनको याद रखना है, जैसे गिल्लू, आतीत के चलचित्र, मेरा परिवार, दीप शिखा, नीरजा, निहार, इनसे बहुत क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, रामायण के रचयिता वाल्मीकि का आश्रम निम्नलिखित में से कहाँ स्थित था? रामायण के रचयिता, अभी भी बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं है ना, जिनको रामायण का रचयिता या आपके महाभारत के रचयिता अगर पूछ लिया जाए तो नहीं बता पाते हैं। जैसे कि बीएड जो, जो भी बच्चे बीएड कर रहे हैं, प्रैक्टिकल वगैरह होता है, तो वहाँ पर जब पूछा जाता है तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि नहीं रामायण के रचयिता कौन है, और ऐसे में है ना गलतियाँ हो जाती हैं। तो देखिए यहाँ पर आंसर आपका क्या हो जाएगा भाई कि रामायण के रचयिता वाल्मीकि का आश्रम निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित था? आपका जवाब आ गया है यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी नंबर, यह है ब्रह्मावर्त। तो देखो हमने आपको बताया था यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, ब्रह्मावर्त हो जाएगा, ब्रह्मावर्त, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, प्रसिद्ध बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म कहाँ हुआ था? यहाँ पर बताइएगा कि प्रसिद्ध बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म कहाँ हुआ था। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, आपका राइट आंसर कहाँ हो जाएगा, इसका जवाब दीजिएगा। चलिए यहाँ पर हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म स्थान पूछा गया है, याद रखिए इनका जन्म हुआ था लोकनाथ इलाहाबाद में। कहाँ हुआ था? ऑप्शन सी बनेगा, लोकनाथ इलाहाबाद में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश का 2011-12 से 2018-19 के बीच राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में चक्रवृद्धि वार्षिक वृद्धि दर जो आपकी रही है वो कितनी रही है, कब से कब? तो आपकी 11-12 से जो आपका 18-19 के बीच जो आपका सकल घरेलू उत्पाद रहा है तो इसकी वृद्धि पूछा है, तो ये वृद्धि आपकी हो जाएगी 11.3%, ऑप्शन बनेगा इसका ए नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अगर यहीं पर हम अगर बात करें कि नवीनतम आंकड़ा, नवीनतम आंकड़ा यहाँ पर देख सकते हैं 2011-12 से 2020-21 के मध्य जो राज्य का सकल घरेलू उत्पाद हुआ है तो इसमें वृद्धि हुई है दस दशमलव पाँच नौ की, अर्थात ये करंट डाटा आपका है दस दशमलव पाँच नौ, ये आपका यहाँ पर वृद्धि हुई है, तो इसको नोट कर लीजिए, ये करंट डाटा आपका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है 2016-17 में उत्तर प्रदेश राज्य के सकल घरेलू उत्पाद का निम्नलिखित में से कितने प्रतिशत हिस्सा विनिर्माण क्षेत्र का योगदान रहा था? तो चलिए अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिए विनिर्माण क्षेत्र का जो हिस्सा रहा है सकल घरेलू अर्थात जीडीपी का वो कितना रहा है, तो 24% रहा है। याद रखिए विनिर्माण क्षेत्र का जो योगदान रहा है वो 24% रहा है, ऑप्शन आपका बी नंबर आपका हो जाएगा। वहीं पर अगर बात करें 2020-21 में 2020-21 में एसजीडीपी का जो आपका योगदान रहा है वो आपका 26 परसेंट रहा है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परसेंटेज आपका बढ़ ही रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, वर्ष 2018 में राज्य का दौरा करने वाले घरेलू पर्यटकों के मामले में उत्तर प्रदेश का जो स्थान रहा है वो कितना रहा है? 2020 में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो बताइएगा भाई कि आपके 2018 में राज्य का दौरा करने वाले घरेलू पर्यटकों के मामले में उत्तर प्रदेश का जो स्थान रहा है ये कौन सा स्थान आपका रहा है? इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर, आपका दूसरा स्थान इसमें से रहा है। ऑप्शन बनेगा बी नंबर, ये आपका दूसरा स्थान रहा है। जबकि अगर हम बात करते हैं प्रथम स्थान तो आपका तमिलनाडु रहा है। याद रखिएगा कि यहाँ पर जो आपका सेकंड स्थान है वो तमिलनाडु का रहा है, तीसरा स्थान आपका कर्नाटक का है और चौथा स्थान आपके आंध्र प्रदेश का रहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में वर्ष 2018 के लिए प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद सबसे अधिक रहा था? तो देखिए यहाँ पर आपके जो करंट डाटा भी होंगे उसको हम आपको साथ साथ में बताते चलेंगे, है ना। तो देखिए इसका राइट आंसर अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर यहाँ पर चौंतीस का आंसर बनेगा सी नंबर, ये आपका गौतम बुद्ध नगर है। याद रखिएगा कि 2018 में जो आपका सकल घरेलू उत्पाद है सबसे अधिक रहा है गौतम बुद्ध नगर का। ये क्वेश्चन देख सकते हैं 2020 के आपके पूछे जा चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2018 में यूपी खादी नामक ब्रांड के तहत राज्य में निर्मित खादी वस्त्र के संवर्धन हेतु के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या बन सकता है? तो देखिए इसका राइट आंसर आपका बनेगा डी नंबर हो जाएगा अमेजन। क्या हो जाएगा? अमेजन।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा उत्तर प्रदेश में कृषि कुंभ 2018 का आयोजन किया गया था। उत्तर प्रदेश में कृषि कुंभ 2018 का जो आयोजन किया गया ये किया गया था कहाँ पर? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देख सकते हैं ये भी क्वेश्चन 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपके लखनऊ में। कहाँ पर? आपके लखनऊ में किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है ना। ये अक्टूबर महीने में किया गया था, जो कि छब्बीस से अट्ठाईस अक्टूबर के मध्य किया गया था लखनऊ में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि हिंदी साहित्य काशी नाथ सिंह को चौदह सितंबर दो हजार पंद्रह को उत्तर प्रदेश के उच्चतम साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उस पुरस्कार का नाम आपको बताना है, अर्थात जो आपके काशीनाथ सिंह है इनको उत्तर प्रदेश के उच्चतम साहित्य पुरस्कार, और ये बताइए कि साहित्य पुरस्कार में सबसे उच्चतम किसे माना जाता है यहाँ पर, तो याद रखिए इसमें से आपका भारत भारती हो जाएगा। याद रखिए यहाँ पर दिया गया है प्रदेश के उच्चतम साहित्य पुरस्कार में से सम्मानित किया गया है, इसका आंसर हो जाएगा भारत भारती होगा भाई, इसका आंसर होगा भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर ए नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर दो हजार पंद्रह को ये दिया गया है इनके लिए, ठीक है। और इस संस्था द्वारा अर्थात कह सकते हैं हिंदी संस्थान द्वारा इनमें से पांच लाख रुपए की राशि के रूप में यहाँ पर दी गई है, ठीक है। इनका उपन्यास था काशी काशी, क्या था? काशी काशी था, याद रखिएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर देखिए दो हज़ार सत्रह में दिया गया डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित को, दो हज़ार अठारह में दिया गया डॉक्टर उषा किरण को दिया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि जेम्स टैट ब्लैक पुरस्कार दो हज़ार पंद्रह किस बांग्लादेशी उपन्यासकार ने जीता था? यहाँ पर दिया है जेम्स टैट ब्लैक पुरस्कार 2015 किस बांग्लादेशी उपन्यासकार ने जीता था? यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा? आंसर आपका बनेगा यहाँ पर ए नंबर, ये है आपके जिया हैदर रहमान, जिया हैदर रहमान। मतलब ये हुआ कि ऐसे जो पुरस्कार हैं पुरस्कार को भी आपको पढ़ लेना है। जैसे आप मान लीजिए तो ये आपका देखो पंद्रह में ही पूछा गया था, लेकिन अब आपको पुरस्कार पढ़ना है दो हज़ार और 2021 के समस्त पुरस्कार आपको पढ़कर ही जाना है। क्या 2000 यहाँ पर सत्रह, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस के जितने भी पुरस्कार हैं उन दोनों को ही आपको पढ़कर जाना है। इक्कीस का डाटा रहेगा लेकिन पूछा जाएगा 2020 तक का। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, चलो इसको हम आगे स्किप कर देते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन आपके समय कैसे हैं, आपके पुरस्कार और समारोह से हैं, जिनको आपको करंट का डाटा पढ़ना है, क्योंकि ये 2014-15 के क्वेश्चन आपके हैं जो कुछ क्वेश्चन है ना, तो इनको हम स्किप कर देते हैं और जो जो जरूरी है उनको पढ़ने वाले हैं। चलिए यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन यहाँ पर आपको नहीं बन सकता है, क्वेश्चन आपको दिया गया है। चलिए उत्तर प्रदेश का लोकायुक्त कौन है, यहाँ पर देखो क्वेश्चन है, ये 2015 का पूछा है, मतलब ये भी आपको स्किप कर सकते हैं, इनको भी कोई दिक्कत आपका नहीं है, ठीक है ना। और ये भी क्वेश्चन आपका नहीं है, विविध वाले क्वेश्चन में आ जाते हैं सीधा, है ना, विविध क्वेश्चन, क्योंकि डाटा 2018 का आप लोग पढ़ रहे हैं वो तो याद रहेगा नहीं, बस आपको पता चल गया ना कि डाटा के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो दस दो साल का डाटा आप लोग इकोनॉमिक्स की दृष्टि से आपको पढ़ लेना है। क्लियर हुआ? चलिए यहाँ पर क्वेश्चन आपका आ चुका है 220 में, जो कि विविध क्वेश्चन आपका है, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य में व्यवसाय स्थापित करने के उद्देश्य से उद्योग बंधु उत्तर प्रदेश सरकार का आईएसओ आईएसओ प्रमाणित स्तरीय निकाय है और यह सभी औद्योगिक अनुमोदनों को समाहित करता है। तो भैया इसको पढ़ने में लगा कि हमको आंसर नहीं आएगा, लेकिन आपको याद रखिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी तीन। अब ये है क्या, तो इसको आप थ्योरी पढ़ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उद्योग बंधु एवं आईएसओ प्रमाणित थ्री स्तरीय अर्थात जिला स्तर, मंडल स्तर और राज्य स्तर निकाय है, ठीक है ना। तो कौन, ये जो आपका आईएसओ प्रमाणित तो आपका है ये कैसा है, त्रिस्तरीय है, जिला स्तर, मंडल स्तर और राज्य स्तर है, और यह एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे से एकल विंडो प्रणाली के रूप में कार्य कर रहा है। इसका उद्देश्य है कि राज्यों में व्यवसायों की स्थापना और सभी औद्योगिक अनुमोदन को पूर्ण करना, ठीक है ना। तो आप समझ गए होंगे कि ये आपका था क्या आईएसओ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में किस स्थल को रामसर स्थल के रूप में नामित किया गया है। यहाँ पर देखिए आपका आंसर शायद सैंतालीस या अड़तालीस आपके हो चुके हैं, है ना। रामसर जो आपकी साइट है वो आपकी लगभग अड़तालीस आपकी हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, चलिए इसका जवाब दीजिएगा। रामसर साइट में जो आपका है वो आपका हो जाएगा आपका डी नंबर, ऊपरी गंगा नदी। याद रखिएगा कि यहाँ पर नामित किया गया है ऊपरी गंगा नदी, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगर पूछे कि इनमें से कौन कौन से आपके हैं तो देख लीजिएगा कि आपके ऊपरी गंगा नदी भी आपके किसमें, जो कि उत्तर प्रदेश में है, सांभर झील राजस्थान में है, भोज आर्द्रभूमि मध्य प्रदेश में है, अष्टमुडी आपके केरल में है, है ना, चिल्का झील आपके उड़ीसा में है, ठीक है ना। ये क्या है, भारत में रामसर के तहत इनको एक सूची में शामिल कर ली गई है, ठीक है ना। आपके हरी हरिके जंगली रोपड़ आर्द्रभूमि पंजाब में है, नल सरोवर अभ्यारण्य गुजरात में है, रुद्र सागर झील आपके त्रिपुरा में है। तो अर्थात ये जो आपकी झीलें हैं ये कह सकते हैं स्थान है आपके किसमें है, तो इन इनके अंतर्गत इनको शामिल कर दिया गया है जो कि आपके रामसर साइट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया, वैसे इसका करंट अफेयर में हमने वीडियो डाला था, है ना, तो जो कि आपके टोटल का टोटल है सब मिल जाएंगे। चौदहवीं शताब्दी की प्रसिद्ध मस्जिद जिसे अटाला मस्जिद या या अटाला मॉस्क्यू कहा जाता है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में है? तो ये बताइए अटाला मस्जिद जो आपकी है कहाँ पर है? अटाला मस्जिद चलिए यहाँ पर देखिए आपका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर सी नंबर जौनपुर में है। कहाँ पर है भाई? जौनपुर में है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन अगर पूछे कि यहाँ पर अटाला मस्जिद को किसने, तो आपके याद रखिए सरकी राजवंश के इब्राहिम शाह ने बनवाया था। किसने? अटाला मस्जिद को इब्राहिम शाह ने बनवाया था, याद रखिएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि अवध राज्य जिसे अवध भी कहा जाता है पर 1722 से 1856 तक मुस्लिम शासकों का शासन था। अवध पर शासन करते समय शासकों ने निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि अपनाई थी? अर्थात यहाँ के जितने भी शासक थे इनको एक उपाधि थी, इन लोगों ने एक उपाधि आपकी हासिल की थी, अर्थात रखते थे। ये उपाधि क्या है? तो याद रखिए ये उपाधि थी नवाब, है ना। इनको क्या बोलते थे भाई? नवाबी तो बोलते थे, किसी के आगे देखते थे तो नवाब लगा दिया जाता था, ठीक है ना। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है नीति आयोग द्वारा शुरू किए गए रैंकिंग तंत्र में उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को महत्वाकांक्षी के रूप में पहचाना गया है? महत्वाकांक्षी के रूप में पहचाना गया है, ये आपके आठ जिले हैं, याद रखिए आठ जिले हैं। और ये आठ जिले आपके हैं कौन से हैं? तो आप जिले हैं आपके बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, सिद्धार्थनगर, चंदौली, सोनभद्र, फतेहपुर आपका चित्रकूट है। याद रखिएगा इन जिलों को देखा जाए मतलब धन प्रविष्टि अर्थात इनको विशेष योजना सहित आपको लिस्ट किया जाएगा इनको, तो इसका आपका आंसर नोट कर लीजिएगा कौन कौन है। अगला है आगरा की सबसे प्रसिद्ध मिठाई कौन सी है? अब ये बताइए आगरा की सबसे प्रसिद्ध मिठाई आपको बताना है, आपका आंसर क्या होगा? इतना तो जानकारी सभी को होना चाहिए भाई, है ना। पेठा आप जानते हैं कि आगरा का जो पेठा है वो आपका प्रसिद्ध है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर पूछे कि आगरा शहर की स्थापना किसने की थी, तो आपके सिकंदर लोदी ने, अर्थात लोदी वंश के शासक सिकंदर लोदी ने किया था। आगरा का किला यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में भी आपका शामिल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है उत्तर प्रदेश राज्य की महिला हेल्पलाइन की सुविधा किस फोन नंबर पर आपकी शुरू की गई है? यहाँ पर आपको जवाब देना है, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर महिला हेल्पलाइन पूछा गया है, आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा डी नंबर दस नब्बे। क्या हो जाएगा भाई? दस नब्बे आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश में किस धर्म के अनुयायी सबसे कम हैं? सबसे कम आपके अनुयायी जो हैं वो किस धर्म के हैं, यहाँ पर जवाब दीजिएगा। तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर, पारसी धर्म के जो लोग हैं वो आपके कम है, ठीक है, पारसी लोगों के कम है। तो देखिए सबसे ज्यादा कौन है, तो देखिए आपके सबसे ज्यादा हिंदू, फिर मुस्लिम, सिख, फिर ईसाई, फिर जैन, फिर बौद्ध, फिर सबसे कम कौन है, तो आपके पारसी हैं, ठीक है, पारसी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश में सबसे कम लोगों द्वारा बोली जाती है? तो ये बताइए उत्तर प्रदेश में सबसे कम लोगों द्वारा बोली जाने वाली यहाँ पर आपकी भाषा कौन सी है? ये भी क्वेश्चन काफी अच्छा है, जवाब दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए तो देखिए दो सौ अट्ठावन की अगर हम बात करते हैं तो वही संस्कृत क्या बोलते हैं, क्या ज्यादा नहीं बोलते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उर्दू, भोजपुरी, हिंदी आपकी आती है, ठीक है। इसका ऑप्शन बनेगा ए नंबर, संस्कृत आपके बहुत कम बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर आंसर बन जाएगा ए नंबर हो जाएगा। देखिए सबसे ज्यादा हिंदी, भोजपुरी, फिर उर्दू, फिर आपकी संस्कृत। अगला क्वेश्चन दिया गया है कौन सा विकल्प यहाँ पर उत्तर प्रदेश को शहरों को उन नदियों के साथ मेल खाता है जो उनके किनारे आपके बसे हुए हैं? बताइए भाई यहाँ पर इसका मिलान करिएगा। देखिए गंगा नदी, और गंगा नदी की अगर बात करते हैं तो भाई बिठूर बसा हुआ है ना, इसका हो जाएगा आपका दो हो जाएगा बिठूर। राप्ती नदी की बात करते हैं तो भाई आपको पता है गोरखपुर हो जाएगा, इसका हो जाएगा गोरखपुर हो जाएगा, है ना, गोरखपुर इसका फोर हो जाएगा।
गोमती नदी की बात करते हैं, गोमती नदी जौनपुर हो जाएगा, इसका हो जाएगा जौनपुर। और सही नदी, सही की बात करते हैं तो प्रतापगढ़ जो आपका बसा है वो आपकी सही नदी में है। तो इसका देखो आपका कह सकते हैं इसका एक हो गया था, इसका क्या हो गया तीन हो गया, मतलब दो चार एक तीन, दो चार एक तीन ऑप्शन आपका बी नंबर यहाँ पर राइट हो गया। ठीक है, आगे बढ़।
क्या है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र स्थित है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर आपका जो कि ए नंबर गाजीपुर में, बिल्कुल सही जवाब है। याद रखिएगा कि कहां पर है लॉर्ड कॉर्नवालिस की जो आपकी कब्र है वो कहां पर है, तो याद रखिए आपका आंसर हो जाएगा कौन सा, ए नंबर गाजीपुर है। याद रखिए यहाँ पर गाजीपुर में आपकी अफीम कोठी भी, अफीम की जो फैक्ट्री है वो आपकी कहां पर है, गाजीपुर में ही है। ठीक है, ऑप्शन बने क्या, ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि किस कारागार में पंडित रामप्रसाद बिस्मिल को फांसी, फांसी दी गई थी। यहाँ पर जवाब दीजिए, आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था, अभी आरओ एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए, किस कारागार में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी? यहाँ पर देखिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, आठ नंबर, जो कि आपका इक्यासी नंबर है। चलिए, तो चलिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है सी नंबर आपके गोरखपुर में, तो चलिए ऑप्शन आपका हो जाएगा सी नंबर गोरखपुर। अब थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर फास्ट हो जाते हैं, ठीक है ना, संभल कर रहिएगा क्योंकि अब थोड़ा सा स्पीड के साथ बढ़ेंगे। चलिए क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार की आय का सबसे बड़ा भाग जो आता है वो किससे आता है। चलिए बयासी नंबर का जवाब देना है, आपका सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश सरकार की आय का सबसे बड़ा भाग जो आता है वो आपके व्यापार कर से आता है, किसे, ऑप्शन सी हो जाएगा, व्यापार कर हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना कब की गई थी। यहां पर जवाब देना है, आपका सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना जो की गई थी वो कब की गई थी, इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए यहां पर आंसर जो आपका बनेगा वो सही क्या हो जाएगा। तो देखिए आपका आंसर यहाँ पर तिरासी नंबर में जवाब हो जाएगा बी नंबर आपके 1960 में। क्या होता है, 1960 में, 60 में हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम स्थापित किया गया, ये कहां पर, तो चलिए बताइएगा उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम स्थापित किया गया, इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बयासी नंबर क्वेश्चन में क्या डाउट है थोड़ा सा, है ना, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आप लोग सर्च भी कर लीजिएगा। यहाँ पर व्यापार कर है और आपका भूमि राजस्व है, लेकिन आपके यहाँ पर दोनों ऑप्शन है, तो इसको एक बार सर्च कर लेंगे, ठीक है ना, आप कमेंट बॉक्स में करिएगा, वैसे ऑप्शन इसका सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापित किया गया, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा चौरासी नंबर में ऑप्शन बनेगा ए नंबर, ये आपके कानपुर में है, कहां पर भी कानपुर ऑप्शन बन जाएगा ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, गंगा में सर्वाधिक बीओडी मिलता है, गंगा में सर्वाधिक बीओडी मिलता है, ये कहां पर मिलता है और कहां से कहां तक मिलता है। चलिए यहां पर देखिए गंगा जो होती है इसमें बीओडी मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन की मात्रा देखी जाती है। अब यहाँ पर कानपुर में क्या है, फैक्ट्रियां ज्यादा है, जिसकी वजह से क्या होता है, इसमें बीओडी की मात्रा क्या होती है, है ना, ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर ए हो जाएगा कानपुर और इलाहाबाद में ऑप्शन बनेगा ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया है प्रदेश के एकमात्र सुदूर संवेदन केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है, प्रदेश के एकमात्र सुदूर संवेदन केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है। चलिए इसका जवाब देना है सभी को, जय हिंद, जय हिंद, सभी को जय हिंद, गुड इवनिंग।
चलिए तो देखिए छियासी नंबर का ऑप्शन बनेगा क्या? डी नंबर है, ये आपके लखनऊ में की गई है। याद रखिएगा कि प्रदेश के एकमात्र सुदूर संवेदन केंद्र की स्थापना कहां पर की गई है? तो आपका आंसर हो जाएगा यहां पर आपका लखनऊ, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित है। आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित है, यहां पर आपको जवाब देना है। तो चलिए सत्तासी नंबर की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन क्या जाएगा? याद रखिए रामपुर, है ना, क्या हो जाएगा? रामपुर, ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है, रामपुर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया है कि निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? उत्तर प्रदेश में जो संख्या है वो आपकी सर्वाधिक है किसकी? चलिए काफी तीव्रता के साथ काफी लोगों के जवाब आ रहे हैं, लगभग सभी के जवाब यहाँ पर आ रहे हैं और ऐसे ही जवाब आपके आने भी चाहिए। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिएगा आपका उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो जनसंख्या है वो जनजातियों में कौन सी है? ऑप्शन बी हो जाएगा आपकी थारू जनजाति, है ना, ऑप्शन बनेगा बी थारू जनजाति। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारतीय वनस्पति शोध संस्थान स्थित है। भारतीय वनस्पति शोध संस्थान है ये आपके कहां पर है? आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए तो देखिए आपका जवाब यहाँ पर हो जाएगा वनस्पति दिया है, वनस्पति का मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा? लखनऊ में। हमने बताया था वनस्पति अनुसंधान, विष अनुसंधान ये कहां पर है? तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, लखनऊ में हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? उत्तर प्रदेश विधानसभा, है ना, उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम जो अध्यक्ष थे वो आपके कौन से थे? यहाँ पर आपको जवाब देना है। चलिए जवाब इनमें से क्या हो जाएगा? तो याद रखिए ऑप्शन बी हो जाएगा पुरुषोत्तम दास टंडन। क्या ऑप्शन बी हो जाएगा? पुरुषोत्तम दास टंडन आपका जवाब यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर कॉपी पेस्ट मत कीजिए, नहीं बाद में ब्लॉक हो जाएगा आईडी, तो हमें मत कहिएगा कि हमारी आईडी ब्लॉक हो गई है, ठीक है ना, क्योंकि हमारे चैनल में ऐसा लगा है कि ज्यादा कॉपी पेस्ट कोई करता है तो ऑटोमेटिक पंद्रह बीस दिन में ऐसी आपकी स्थिति आएगी कि आप लोग कमेंट नहीं कर सकते हैं, ना हम ब्लॉक करेंगे ना कुछ भी करेंगे और आपकी आईडी ऑटोमेटिक ब्लॉक हो जाएगी। फिर बाद में मत कहना कि सर आ, हम हमें अनब्लॉक कर दीजिए। तो इसलिए कॉपी पेस्ट जितना कम हो सके उतना करिए, है ना। दो चार बार तो चलता है, लेकिन अगर बार बार यही करते रहोगे तो भी दिक्कत होगी, फिर बाद में हमें मत कहिएगा, ठीक है ना। ऑटोमेटिक ब्लॉक हो जाएगा। और बहुत ऐसे साबुत हैं क्लास में जिनकी आईडी ब्लॉक हो गई है, दोबारा बनानी पड़ी है, ठीक है ना। वो हम फिर हमसे भी दोबारा आईडी होती नहीं है ऑन की हम दोबारा ऑन कर दें, इसलिए थोड़ा संभल कर ही कॉपी पेस्ट किया करें। चलिए बताइएगा यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? चलिए यहाँ पर जवाब देना है, आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा है। तो याद रखिए आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर है, ये आपके नित्यानंद स्वामी, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। मॉडल पेपर में भी आप देखते होंगे कि आपके क्वेश्चन इसी प्रकार से मिलते हैं, है ना, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग टू द्वारा नहीं जुड़ा है? राष्ट्रीय राजमार्ग टू द्वारा नहीं जुड़ा है। यहां पर देखिए वाराणसी, प्रयागराज, लखनऊ, आगरा, कौन सा बनेगा? चलिए देखिए बानवे का जवाब यहाँ पर आ रहा है, काफी लोग जवाब दे रहे हैं यहाँ पर सी नंबर लखनऊ, बिल्कुल सही है लखनऊ। तो देखिए आपका जवाब क्या हो जाएगा, सी नंबर लखनऊ है। ये आपके राष्ट्रीय राजमार्ग जो टू है इसके द्वारा नहीं जुड़ा है। अदर यहाँ पर जितने भी है राष्ट्रीय राजमार्ग दो से आपके जुड़े हुए हैं, अर्थात आपके कनेक्ट हुए हैं, ठीक है ना। तो आपका जवाब हो गया क्लियर। आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से जीटी रोड कहां से नहीं गुजरता है? जीटी रोड कहां से नहीं गुजरता है, इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा?
चलिए ऑप्शन यहाँ पर दीजिएगा, आपका तिरानवे का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो देखिए भाई यहाँ पर जो तिरानवे का ऑप्शन है वो आपका सी नंबर आपको दिया गया अलीगढ़, है ना, अलीगढ़ है, लेकिन याद रखिएगा अपडेट के अनुसार यहाँ से भी आपका गुजरता है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को सभी लोग एक बार चेक करेंगे, मतलब जो आपका जीटी रोड है कहां कहां से गुजरता है, इसको सभी लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक बार नेट में भी सर्च करेंगे, किताब में भी सर्च करेंगे, क्योंकि यहाँ से लगभग जाता है, ठीक है, सभी जगह से होकर जाता है इस कारण से। तो आप लोग यहाँ पर जो अलीगढ़ लगा रहे हैं तो एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है चरकुला प्रमुख नृत्य है, ये कहां से है, इसका जवाब दीजिए, आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। तो देखिए चरकुला पूछा गया है, चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है आपका यूपी का, याद रखिएगा, जो कि आपके ब्रजभूमि का है, कहां का है, ब्रजभूमि का। ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा ब्रजभूमि। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है मिर्जापुर जो प्रसिद्ध है किसके लिए प्रसिद्ध है, मिर्जापुर प्रसिद्ध है ये किसके लिए प्रसिद्ध है, आपको जवाब देना है पंचानवे नंबर में। चलिए काफी लोग जवाब दे रहे हैं, यहाँ पर आपका ए नंबर कजरी के लिए है, तो जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा, आपकी कजरी के लिए है मिर्जापुर, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है बहराइच सुल्तानपुर रायबरेली किस बोली के क्षेत्र में आपके आते हैं, तो देखिए आपका दिया गया है बहराइच सुल्तानपुर रायबरेली किस क्षेत्र से आते हैं। चलिए इसका जवाब क्या हो जाएगा, चलिए छियानवे का जवाब, तो देखिए आपका छियानवे का ऑप्शन काफी लोग जवाब दे रहे हैं यहाँ पर अवधी बोली, तो देखिए आपका जवाब हो जाएगा कौन सा, डी नंबर आपकी अवधी बोली से है, क्योंकि यहाँ पर सुल्तानपुर रायबरेली है ना बहराइच ये जो आपका एरिया है ये सब आपके क्या है, तो आपकी अवधी क्षेत्र है। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे धुरिया लोक नृत्य है, धुरिया लोक नृत्य है आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, आपका सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए तो देखिए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, धुरिया लोक नृत्य है, कहाँ का लोक नृत्य है। चलिए यहाँ पर सत्तानवे का ऑप्शन आपका हो जाएगा कौन सा, ए नंबर, ये आपके अवध क्षेत्र का है, कहाँ का है भाई, अवध क्षेत्र का है, तो ऑप्शन आपका ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कार्तिक एक लोक नृत्य है, इसको हमने सबसे पहले थ्योरी आपकी कवर करा दिया है ना, ये सब चीजों की हमने थ्योरी आपको पढ़ाया, ऐसा कोई चीज नहीं है कि हम आपको नया पढ़ा रहे हो, इसीलिए हम जब रिवीजन कराते हैं तब थोड़ा फास्ट ही रहते हैं, डिस्क्राइब करने का ज्यादा समय नहीं देते हैं, क्योंकि इसके पहले अगर आप लगातार क्लास लेंगे तो आपको लगेगा कि नहीं इसमें तो डिस्क्राइब करने से कोई फायदा नहीं है, है ना। तो देखिए यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा भाई, तो आपका कौन दिया, धुरिया आपका कहाँ का है, अवध का। अगला क्वेश्चन है कि कार्तिक एक लोक नृत्य है, ये कहाँ का लोक नृत्य है, तो आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर, ये बुंदेलखंड का है, कहाँ का है भाई, बुंदेलखंड, ऑप्शन क्या बन जाएगा यहाँ पर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको सुमेलित करना है, यहाँ पर सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, यहाँ पर मेला दिए गए हैं और आपके स्थान दिए गए हैं। अब आप बताइए कि कौन सा मेला कहाँ लगता है, तो देखिए गोविंद साहब मेला, गोविंद साहब मेला यहाँ पर बताइए गोविंद साहब मेला ये कहाँ लगता है। चलिए 99 का जवाब दीजिए। गोविंद साहब मेला जो लगता है कहाँ लगता है, तो आपके अंबेडकर नगर में लगता है, इसका थ्री हो जाएगा। कैलाश मेला कहाँ लगता है भाई, कैलाश मेला ये लगता है आपके कौन हो जाएगा, आगरा में हो जाएगा, इसका आपका फोर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आपका फोर हो जाएगा। अगर पूछे सैयद सलार मेला तो आपके बहराइच में लगता है, इसका क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। और शाकंभरी देवी का मेला कहाँ लगता है, तो आपके सात से शाकंभरी, सात से सहारनपुर, इसका आपको दो हो जाएगा। तो तीन चार एक दो, इसका स्क्रीनशॉट इसी प्रकार से ले लीजिए, इसी प्रकार से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, ऑप्शन कौन सा मिल गया यहाँ पर बी नंबर आपका राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन बुंदेलखंड का लोक नृत्य नहीं है, बुंदेलखंड का लोक नृत्य यहाँ पर नहीं है। तो देखो भाई यहाँ पर ख्याल नृत्य हो गया, पायडंडा नृत्य हो गया, राय नृत्य हो गया, लेकिन बढ़ैया लोक नृत्य आपका बुंदेलखंड से नहीं संबंधित है, ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस जनपद में कलिंजर किला स्थित है? किस जनपद में कलिंजर किला स्थित है, आपको जवाब देना है। झांसी, बांदा, चित्रकूट और आपके जालौन। यहाँ पर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है, है ना, आपके पीटी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, मतलब 2019 में इस क्वेश्चन को कई बार पूछा गया है। चलिए तो देखिए आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर आपके बांदा में है। कलिंजर कहां पर है? तो कलिंजर का जो किला है वो आपके बांदा में है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है। शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए 102 नंबर का प्रयास करिए, सभी लोग यहाँ पर जवाब दें साथ में। चलिए झांसी, चलिए बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पर शीतला जल विद्युत परियोजना आपके झांसी में है, ऑप्शन जाएगा आपका ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थित है? माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थित है, इसको जवाब देना, देना है आप सभी लोगों को। साथ में भाई वीडियो को लाइक करते रहिएगा, जितने लोग जुड़ते जा रहे हैं, है ना, तो वीडियो को भी लाइक करते रहे तो अच्छा भी लगता रहेगा। यहाँ पर देखो माता टीला परियोजना दिया गया है, तो यहाँ पर आंसर कौन हो जाएगा? आपका आंसर है बी नंबर बेतवा नदी, जो कि बिल्कुल सही है, बेतवा नदी आपका जवाब राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है? उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता। तो देखिए आपका आंसर बी हो जाएगा, अभ्रक हो जाएगा। याद रखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है, तो अभ्रक नहीं पाया जाता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश में एस्बेस्टास पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में एस्बेस्टास पाया जाता है, यहां पर जवाब दीजिएगा। चलिए बहुत अच्छे, बिल्कुल है कि अभ्रक में आपका टॉप पर है। तो देखिए यहां पर आंसर आपका कौन हो जाएगा? एस्बेस्टास पाया जाता है आपके मिर्जापुर क्षेत्र में, ऑप्शन बनेगा आपका सी, यहां पर मिर्जापुर हो जाएगा, मिर्जापुर में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, निम्नलिखित एनटीपीसी संयंत्रों में कौन गैस आधारित नहीं है? कौन गैस आधारित नहीं है? यहाँ पर औरैया, आंवला, दादरी या टांडा। देखो हमने आपको बताया था जब इसकी थ्योरी हम आपको कवर कराए थे तब हमने आपको बताया था कि यहाँ पर जो आपका टांडा है, है ना, जो टांडा है अंबेडकर नगर में, वहां पर ये कोयला से चलता है, गैस से नहीं चलता है, कोयला आधारित है। तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर? डी बनेगा टांडा। ये आपके गैस से नहीं चलता है, ये आपके कोयला आधारित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश की किस नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र है? उत्तर प्रदेश के किस नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र है? यहां पर जवाब दीजिए, आपका सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए तो देखिए तो देखिए आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर। ये जो आपकी कौन है? लोअर गंगा नहर, ठीक है ना। यहाँ पर आंसर क्या होगा? डी नंबर होगा या ए नंबर होगा? इसमें से जवाब आपका ए नंबर होना चाहिए। उत्तर प्रदेश की किस नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र होता है? तो ऊपरी गंगा नहर पर जो है जल विद्युत पर, इसमें देखो इसका जो ऑप्शन बनेगा वो ए बनेगा, ऊपरी गंगा नहर होगा, ठीक है। इसका जवाब ऊपरी गंगा नहर होगा कि प्रदेश की नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र ऊपरी में होता है, ठीक है, ऊपरी गंगा नहर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ था। चलिए इसका जवाब दीजिएगा कि द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना, ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश में कब हुआ? यहां पर देखिए आठ नंबर में, तो आठ का ऑप्शन हो जाएगा क्या? उन्नीस सौ पंचानवे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ पंचानवे होगा या यहां पर दो हजार कौन सा बन सकता है?
चलिए यहाँ पर 2001 होगा, बिल्कुल सही है भैया, आप लोग बिल्कुल सही जा रहे हैं, 2001 ही होगा। याद रखिएगा कि द ग्रीन परियोजना आपकी हुई थी आपके 2001 में, जिन लोगों ने जवाब दिया है वो आपका कौन सा होगा, सी नंबर 2001 हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज आपके कौन से हैं? उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले यहाँ पर प्रमुख खनिज कौन से हैं? चलिए आपको क्यों, आप कंफ्यूज क्यों हो रहे हैं भाई, आपको इतनी बार पढ़ा गया है, अगर हम झूठ भी बोलेंगे तो आप लोग को तो सही देना है ना। यहाँ पर दो क्वेश्चन में आप लोगों ने सही जवाब पहले दिया था, लेकिन बाद में क्या हुआ, आप लोग क्वेश्चन को बदल दिए। जब हमने आंसर बदल दिया तो आपने आंसर बदल दिया, और पहले आपने सही दिया है, इसका मतलब है कि देखो जो आपकी तैयारी है अच्छी तैयारी है, ठीक है ना। तो चाहे आपके बगल में कोई पड़ोसी हो, अगर बोले कि भाई ये आंसर कर लो, ये आप हमसे लिख लीजिए, हमको आ रहा है, तो उसके भरोसे आपको नहीं जाना है, आपको अपने भरोसे में रहना है, क्योंकि आपको इतना रटा दिया है कि आपकी जबान में क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन आएगा उसका आंसर आप लोग तुरंत दे दोगे, तो दूसरे के बहकावे में नहीं जाना है। चलिए आइए अब यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से देखो, यहाँ पर दिया गया उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख आपकी जो खनिज है आपके कौन है, तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर राख फास्फेट और आपके डोलोमाइट। कौन? राख फास्फेट और आपका डोलोमाइट, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है? कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है? आपका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर देखो ब्रज की अगर बात करें तो आपको तुरंत जवाब देना है कि सर चरकुला रत्न है, चरकुला नृत्य है, जो ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। हमने इसके पहले में आपको बताया था चरकुला नृत्य में क्या होता है, एक पहिया होता है, 108 लैंप के मतलब दीपक जलाए जाते हैं, महिलाएं रखकर नृत्य करती हैं, ये चरकुला होता है, हमने बताया है कई बार। ऑप्शन क्या होगा सी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य आपका कौन सा है? उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य आपसे पूछे तो आपको जवाब देना है क्या? चलिए क्या जवाब देना है यहाँ पर आंसर आपका जवाब हो जाएगा, यहाँ पर देखिए आपका आंसर डी हो गया। क्यों? क्योंकि धोबिया है, राई है, सायरा है, ये सभी है आपके लोक नृत्य जो आपके उत्तर प्रदेश के। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है कि शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है, शाकंभरी देवी का मेला, सा से शाकंभरी, सा से सहारनपुर, है ना। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा डी नंबर है। तो शाकंभरी देवी का मेला जो आपका लगता है कहां पर भाई, कहां पर है? सहारनपुर, सहारनपुर है ऑप्शन डी में। तो याद रखिए शाकंभरी देवी का मेले का आयोजन कहां होता है? सहारनपुर, ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर डी नंबर सहारनपुर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है पीएसी, पीएसी विद्रोह के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? पीएसी विद्रोह के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री यहां पर थे आपके कमलापति त्रिपाठी थे। ऑप्शन आपका हो जाएगा बी नंबर, कमलापति त्रिपाठी, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया है उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्नलिखित फसलों में से किसकी अवधि न्यूनतम होती है? किसकी अवधि न्यूनतम होती है, कम समय में उगाई जाने वाली इनमें से कौन सी फसल है? चलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा बी नंबर या डी नंबर। चलिए बिल्कुल सही है, जवाब हो जाएगा डी नंबर। यहाँ पर जो मूंग है ये सबसे कम समय में आपकी उगा दी जाती है, ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है बांदा जनपद के पाठा क्षेत्र के जो निवासी हैं उन्हें क्या कहा जाता है? चलिए बताइएगा कि बांदा जनपद के, बांदा जनपद के जो पाठा क्षेत्र के जो निवासी हैं उन्हें क्या कहते हैं, अर्थात ये कौन सी आपकी जनजाति है?
यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी नंबर आपकी खरवार जनजाति। याद रखिएगा, बांदा जनपद के पाठा क्षेत्र के जो मुख्य निवासी हैं वो आपके खरवार होते हैं। ऑप्शन इसका डी हो जाएगा खरवार। जो क्वेश्चन आपको नहीं आता या पहली बार आप पढ़ रहे हैं तो उसका स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा, क्योंकि जब दोबारा पढ़ाया जाए या आप रिवीजन करें तो उसको एक दो बार आप देख लेंगे तो UPGK के जो क्वेश्चन नहीं भी आ रहे थे वो भी आपको आपको आने लगेंगे, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ग्रेनाइट, ग्रेनाइट पट्टियां और स्लेट बनाए जाते हैं। ग्रेनाइट पट्टियां और जो स्लेट बनाए जाते हैं ये कहां पर बनाए जाते हैं? यहां पर देखिए आपका जवाब इनमें से क्या होगा। चलिए भाई, ग्रेनाइट पट्टियां कहां पर? चुनार। चुनार आपने नाम सुना है ना, चुनार जो कि ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा। चुनार का कई बार आपका घेरा आपने इतिहास में पढ़ा होगा, जो शेर शाह सूरी थे, है ना, और हुमायूं थे, उस समय चुनार पर आपके कई बार आपके कह सकते हैं चढ़ाव, युद्ध के चढ़ाव हुए थे, है ना। चुनार का प्रथम घेरा, चुनार का द्वितीय घेरा। यहाँ पर आंसर क्या होगा? सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना पूछा गया है, तो यहाँ पर बताइए, कह रहे हैं शारदा बैराज, मतलब आप लोग भी मजा लेने लगते हो दूसरों का, बैराज। चलिए शारदा नहीं है भाई, याद रखिए यहाँ पर गोकुल बैराज परियोजना है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अच्छा, हमने देखा है इस ग्रुप में कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनको आंसर आता हुआ भी गलत करते हैं, क्यों? ताकि हमारे कमेंट को देखकर दूसरे कमेंट करने लगे और बाद में क्या करते हैं, बड़े बड़े हंसते हैं, है ना। मतलब हमने देखा है दो तीन ऐसे भी स्टूडेंट हैं कि सही सही की गलत करते हैं, जो उनका कमेंट करता रहता है दूसरा देख देख के, तो वो उसके देख के क्या करता है, गलत कर देता है। हमने ऐसे स्टूडेंट को देखा है। चलिए यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो प्रथम संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वो आपका कौन सा है? चलिए, इसीलिए कभी-कभी हम भी गलत करते हैं, दूसरा निशान लगाते हैं, लेकिन नहीं, तब भी वो क्या करते हैं, हम देख लेते हैं होशियार है कि नहीं है कि ऐसे लगाते हैं। तो जब देखते हैं हम गलत बताएंगे तो वो कहेंगे सर जी ये नहीं तब ये होगा, तो लगता है कि हाँ पढ़े लिखे लड़के हैं, ठीक है। चलिए, संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो प्रथम संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वो आपका कौन सा था? तो यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहां पर बी हो जाएगा, भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का जो उद्देश्य है वो आपका कौन सा है? उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य है ये क्या है, यहां पर आपको जवाब देना है। उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का जो उद्देश्य है वो आपका क्या है? चलिए यहां पर देखिए आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर, कि जो औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना। जो आपकी औद्योगिक इकाइयां हैं वो समयबद्ध स्थापना अर्थात कौन से समय में बिल्कुल क्रमबद्ध में आपको स्थाप, मतलब स्थापित सुनिश्चित करना है, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि यह नृत्य की संस्कृत से संबंधित है, यह नृत्य की संस्कृत से संबंधित है, नृत्य की संस्कृत से, तो ये कौन सी है, जो ख्याल है और ये जो ब्याज है और आपका लखनऊ, अर्थात यहाँ पर जो ख्याल शैली है, ये ब्याज शैली है, ये नृत्य की संस्कृत से संबंधित है, इसमें नृत्य होता है, ऑप्शन बनेगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि प्रति वर्ष सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, आपको बताना है कहां पर लगता है, यहां पर आपका आंसर राइट क्या हो जाएगा। चलिए भाई तो देखिए भाई यहाँ पर बताइए, सूफी संत हाजी वारिस अली शाह, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो हाजी वारिस अली शाह की मजार पर जो मेला लगता है ये कहां पर लगता है? ऑप्शन इसका क्या जवाब होगा? सी नंबर कह रहे हैं देवा शरीफ, देवा शरीफ बाराबंकी, मतलब ऑप्शन जो बनेगा वो आपका सी हो जाएगा, देवा शरीफ का मेला लगता है बाराबंकी, ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहाँ पर सुमेलित करना है। देखो दिया गया है बिरहा फर्स्ट, मतलब बिरहा, और बिरहा कहाँ होता है भाई? आप बताइए बिरहा कहां पर होता है? तो बिरहा आपके अवध क्षेत्र का है। कहां का है? अवध क्षेत्र का, इसका दो होगा। कजरी कहां का है भाई? कजरी है आपके भोजपुर का है, अर्थात इसका वन हो जाएगा। मल्होर, मल्होर आपका है कहां का? तो कौरवी का है, ये कौरवी हो जाएगा। और रसिया की बात करते हैं तो आपका ब्रज हो जाएगा, तो इसका हो गया फोर, इसका हो गया थ्री। अब इसका स्क्रीनशॉट लीजिए इसी प्रकार से, तो बन जाएगा क्या? दो एक चार तीन। देखिए कोई ऑप्शन है दो एक चार तीन, ऑप्शन ए नंबर यहां पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, लोक नृत्य राहुला का संबंध यूपी के निम्नलिखित में से किस एक क्षेत्र से संबंधित है? राहुला का जो संबंध है, राहुला का जो संबंध है यूपी के कौन से क्षेत्र से संबंध रखता है राहुला नृत्य? चलिए आंसर क्या आ जाएगा? चलिए B number, D number, B होगा या डी होगा? देखिए ऑप्शन होगा डी नंबर भाई। याद रखिए राहुला का संबंध है आपके बुंदेलखंड क्षेत्र से। कहां से है? बुंदेलखंड, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल राइट होगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है कि उत्तर प्रदेश की ऐतिहासिक पुरातात्विक कलात्मक निधि की देखरेख करने के लिए स्थापित संस्कृत विभाग के कार्यों का यहां पर सम्मिलित नहीं है। मतलब जो आपका उत्तर प्रदेश का ऐतिहासिक पुरातात्विक कलात्मक निधि है, तो भाई ये संस्कृत विभाग के कार्य क्या होते हैं? उसका संरक्षण करें, उसका प्रकाशन करें, उसका अभिलेखीकरण करें, लेकिन भाई उसकी बिक्री नहीं कर सकते हैं, उसकी बिक्री नहीं करना है। याद रखिए ऑप्शन डी हो जाएगा, ये इनका कार्य नहीं होता है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम किसका वित्तीकरण नहीं करता है? अब यहां पर भी जवाब दीजिएगा कि उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम किसका वित्तीकरण नहीं करता है, किसका वित्तीकरण नहीं करता है, इसका आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए 25 नंबर में देखो, पहला दिया है स्थायी संपत्ति का क्रय करने के लिए पर्यटन संबंधी उद्योगों, ऑप्शन बी होगा। याद रखिए इसका ऑप्शन बनेगा बी नंबर है कि उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम किसका वित्तीकरण नहीं करता है, तो ये पर्यटन संबंधी कार्य नहीं करता है, लेकिन यहां पर स्थायी संपत्ति है, दीर्घकालीन कार्यशील पूंजी है, उनकी आवश्यकताओं के लिए, हैंडलूम उद्योगों के लिए भी करता है, लेकिन पर्यटन संबंधी उद्योगों के लिए यह नहीं करता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस दलहन फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? यहां पर जवाब दीजिएगा कि कौन सी ऐसी फसल है जिसका क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मिलता है। यहां पर आपका आंसर क्या हो? गुड इवनिंग। यहां पर देखिए क्वेश्चन आपका आंसर, आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर चना है। याद रखिए किस दलहन फसल क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा, चना हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश में संतरे की पैदावार वाला मुख्य जिला इनमें से कौन है? पैदावार पूछा गया है किसके बारे में? संतरे के बारे में पूछा गया है। आंसर क्या हो जाएगा? संतरा, सा से संतरा, सा से सहारनपुर। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर है, सा से संतरा, सा से सहारनपुर, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश में विक्रय अधिशेष अधिकतम है। उत्तर प्रदेश में विक्रय अधिशेष अधिकतम है, यहां पर जवाब देना है। तो चलिए यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर आपका गेहूं, यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? गेहूं हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहां पर दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में वायु मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र में से कौन हो जाएगा? चलिए यहां पर आंसर दीजिएगा। चलिए चलिए बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सही जवाब क्या करना है। तो देखिए उत्तर प्रदेश में वायु मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, जो पश्चिमी क्षेत्र है। हमने बताया था पश्चिमी क्षेत्र में जैसे आगरा हो गया, आपका मथुरा हो गया, ये आपके जुड़े हैं किससे, राजस्थान से। राजस्थान में आपकी मिट्टी कैसी है, बालुई मिट्टी है, तो वास्तविक है कि मृदा अपरदन तो होगा ही होगा। ऑप्शन क्या जाएगा, ए नंबर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई है? अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई, यहाँ पर आंसर दीजिएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी नंबर आपकी खड़ी बोली में। क्या हो जाएगा, खड़ी बोली में। ऑप्शन आपका हो जाएगा सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, वह प्राचीन स्थल जहां साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया था। चलिए यहां पर आंसर दीजिएगा। चलिए वह प्राचीन स्थल जहां साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया, आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर आपके नैमिषारण्य। कहां पर? नैमिषारण्य जो किया पड़ता है आपके सीतापुर, तो ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहां पर स्थित है? गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहां पर स्थित है, यहां पर दीजिएगा। तो याद रखिए आपके कहां पर है, आपके लखनऊ में है Guru Gobind Singh sports college, option हो जाएगा डी नंबर। अगला विख्यात भारत माता का जो मंदिर है वो आपका कौन सा है? एक ऐसा भी मंदिर है जो अपने भारत देश की अर्थात जो भारत माता है उनकी पूजा की जाती है। आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, चलिए ऑप्शन बनेगा आपका वाराणसी, यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा वाराणसी में है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कौन सा शास्त्रीय नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित है? कौन सा कौन सा नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित है जो कि आपका शास्त्रीय नृत्य है? तो आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर आपका कथक हो जाएगा। क्या भाई, कथक हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया है प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार इनमें से कौन है? प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार इनमें से पूछा गया है। और सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन है भाई? सबसे बड़ा पैसा क्या होता है, लखा। लखा मतलब क्या होता है, लाख बहोसी। और लाख बहोसी कहां पर है, आप जवाब दीजिए जल्दी से। लाख बहोसी पक्षी विहार है कहां पर, यह जवाब दीजिएगा।